FREE MAKEUP CLASS. जी FREE MAKEUP CLASS आज मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू। एक एक आपको स्टेप बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ और प्लस आपको अपने सारे प्रोडक्ट्स बताने वाला हूँ इस लुक में जो यूज़ हुए हैं। और ये जो लुक है ना, ये CHRISTIAN BRIDAL LOOK है जो कि आप अपने किसी भी ब्राइडल में दे सकते हैं। आप HD ब्राइडल में ये वाला Makeup दे सकते हैं। और मेक श्योर करिएगा इस वीडियो के अंदर जो, इस tutorial के अंदर जो मैंने प्रोडक्ट्स यूज़ करे हैं और थोड़े से एक्सपेंसिव हैं, बट अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से सारी टेक्निक समझ आएंगी। प्लस आपको इनके ड्यूप अगर जानने हैं तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बिल्कुल पूछ सकते हैं, मैं आपको कमेंट बॉक्स में आंसर दूंगा, बट ओनली जब आप मेरे को कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करेंगे, राइट। सो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने tutorial को। सबसे पहले आपने Makeup में ये ध्यान रखना है कि आपने बहुत बेस्ट स्किन प्रेप देना है अपने ब्राइडल Makeup के अंदर। जैसे आप सबने देखा होगा, पहले मैंने अपने फेस को क्लीन करा था। आप वीडियो को एक बार पीछे करके देख सकते हैं कि मैंने कौन-कौन से स्टेप स्किप कर दिए हैं। अ, सबसे पहले मैंने फेस को क्लीन करा, फिर टोनर करा, फिर उसके बाद में अब मैं यूज़ करूँगा एक मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र बहुत ही बेस्ट मॉइस्चराइज़र है और पीएसी का मॉइस्चराइज़र है और नॉर्मल स्किन के लिए बहुत परफेक्ट है। Normal to dry, normal to oily, all skin type moisturiser है। फुल फेस पे मैंने इसे अच्छे से अप्लाई कर दिया है। आप देख सकते हैं कि मैं किस क्वांटिटी में अपना ब्लशर, सॉरी मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रहा हूँ, राइट। अ, थोड़े बहुत वर्ड्स ऊपर नीचे हो जाएंगे तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्योंकि पूरा फुल tutorial में एक साथ ये वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, राइट। सो हमने मॉइस्चराइज़र कर दिया, दो से तीन मिनट का आपने गैप दिया अपने मॉइस्चराइज़र के बाद, तो सो that कि स्किन के अंदर अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए, एब्जॉर्ब हो जाए स्किन के अंदर। फिर उसके बाद मैंने अंडर आई क्रीम यूज़ करी है। अंडर आई क्रीम के लिए जो मैंने प्रोडक्ट यूज़ करा है, इंडेल्जियो का सीरम यूज़ करा है अंडर आइज के लिए, one of the favourite product है मेरा। और अगर आप कोई भी अदर ब्रांड की भी अंडर आई क्रीम यूज़ कर सकते हैं और आप इसको इसकी वेबसाइट से परचेज़ कर सकते हैं। और प्लस अगर आप कोई अंडर आई क्रीम नहीं देना चाहते तो आप अपने मॉइस्चराइज़र को ही अंडर आइज में लगा सकते हैं, राइट। सो अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप है जो हमारा है पोर फिलर का, जो हमारे स्किन पे टेक्सचर होते हैं, अनइवननेस होती है, पोर्स होते हैं छोटे-छोटे, चीक्स वाले एरिया पे पोर होते हैं या ब्लैक हेड्स होते हैं, वाइट हेड्स होते हैं, तो उनके आसपास थोड़ी स्किन अनइवन हो जाती है। तो उसके लिए मैंने एक प्राइमर यूज़ करा है। और जो मेरी मॉडल का फेस था, इन पे बहुत ज़्यादा टेक्सचर था, पोर्स थे, सो मैंने यूज़ करा है पोर फिलर प्राइमर, जो कि है बेनिफिट कॉस्मेटिक का। आप कोई भी ब्रांड का पोर फिलर प्राइमर यूज़ कर सकते हैं, डजेंट मैटर कोई हाई एंड ब्रांड है या कोई आपका लो ब्रांड है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। एंड मेक श्योर जैसे मैंने अप्लाई करा है आपको इसी बहुत, अ, सॉफ्ट प्रेशर के साथ अप्लाई करना है, बहुत ज़्यादा इसको रब नहीं करना है। और जैसे आपको जहाँ पर भी टेक्सचर दिख रहा है ना, आपको उसको उस साइड पर ही अच्छे से अप्लाई करना है, फुल फेस पे नहीं देना है। ओनली एंड ओनली उन पार्ट्स पे ही आपका लगेगा जहाँ पर आपका टेक्सचर विजिबल है, राइट। I hope आपको ये क्लास बहुत अच्छी लग रही होगी। आप सबकी यूज डिमांड पर ही आप सब कहते रहते हैं कि सर एक क्लास लेकर आइए, क्लास लेकर आइए फ्री ऑफ कॉस्ट, तो मैं ये वीडियो आप सबके लिए बना रहा हूँ।
उसके बाद मैंने करेक्टर यूज़ करा है। करेक्टर के लिए मैं, मैंने जो यूज़ करी है, मैंने मैक की मीडियम डीप पैलेट यूज़ करी है और मैंने कलर करेक्टर नहीं यूज़ करा है, मैंने डायरेक्टली डार्क कंसीलर यूज़ करा है। जी, मैंने डार्क कंसीलर यूज़ करा है। डार्क कंसीलर आप सब अगर आप Makeup आर्टिस्ट हैं तो डेफिनेटली आपकी वैनिटी में होगा ही होगा, राइट। कोई भी ब्रांड का आप कोई भी डार्क कंसीलर यूज़ कर सकते हैं, वेदर इट्स लिक्विड और इट्स क्रीमी, राइट। जब ये Makeup मैंने tutorial शूट करा था तब जनवरी का MONTH था और अभी I know कि जुलाई चल रहा है, तो आप इसकी जगह लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं, आप फॉरएवर 52 का यूज़ कर सकते हैं, आप पीएसी का यूज़ कर सकते हैं, एनी ब्रांड आप कोई भी लिक्विड यूज़ कर सकते हैं, राइट। इवन आप डर्मा और सुप्रा भी यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने किस पार्ट पर अप्लाई करा है, राइट। और अच्छे से आपने इसको अप्लाई करना है। डजेंट मैटर, आप कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हैं, आप फिंगर भी यूज़ कर सकते हैं इस स्टेप के लिए। और अच्छे से आपने अप्लाई कर देना है इन पार्ट्स पे, सो that कि Makeup आपका ग्रे ना हो, डार्क ना हो कुछ टाइम के बाद भी, राइट। आप देख सकते हैं कि मैंने स्किन टोन से 3 टू 4 शेड डार्क यूज़ करा है, राइट। इसके बाद मैंने क्या करा था, इसके बाद मैंने एक थोड़ा सा इनके स्किन टोन वाला कंसीलर लेके उसको अप्लाई करा था और उसको अप्लाई करने के बाद मैंने उसे ब्लेंड कर दिया था ब्लेंडर की हेल्प से, सो that कि मेरी स्किन अच्छे से न्यूट्रलाइज हो जाए और वो स्टेप मेरा स्किप हो गया। उसके लिए जो मैंने कंसीलर यूज़ करा था, मैंने यूज़ करा था फॉरएवर 52 का कंसीलर 003 शेड, राइट। अब मैंने जो यूज़ करा है, अब मैंने लिक्विड हाइलाइटर प्रोडक्ट यूज़ करा है। आप इसकी जगह कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं, आप स्विस ब्यूटी यूज़ कर सकते हैं, आप मैक की स्ट्रोब क्रीम यूज़ कर सकते हैं, आप आइकॉनिक का लिक्विड हाइलाइटर यूज़ कर सकते हैं। हाईलाइट पॉइंट्स पे ही आपको देना है। और जो प्रोडक्ट मैंने यूज़ करा है, मैंने शार्लेट टिलबरी का लिक्विड हाइलाइटर यूज़ करा है ओनली हाईलाइट पॉइंट्स पे। बेस्ट पार्ट है कि ये ना बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करता स्किन को, स्किन को हाइड्रेट रखता है और स्किन बिल्कुल ड्राई नहीं होती, तो बहुत अच्छी शाइन करती है स्किन इससे, राइट। इसको मैंने ओनली हाईलाइट पार्ट्स पे अप्लाई करा है। अब आ गए हम, आप देख सकते हैं कितना अच्छा बेस आपको ऑलरेडी बन गया। अब हम एक्स्ट्रा लेयर देने वाले हैं किसकी, फाउंडेशन की, राइट। फाउंडेशन की एक एक्स्ट्रा लेयर देने वाले हैं। फाउंडेशन में मैंने ना दो फाउंडेशन यूज़ करे हैं, एक एनास्तासिया का और एक एले गर्ल का वाइट पिगमेंट यूज़ करा है, वाइट फाउंडेशन भी कहते हैं इसको, क्योंकि मेरा जो, मेरे पास एनास्तासिया का जो फाउंडेशन था उसका शेड थोड़ा इनकी स्किन टोन से थोड़ा डार्क था, तो उसको फेयर करना था, तो उसके अंदर मैंने एक फेयर शेड का फाउंडेशन मिक्स कर सकते हैं और मेरे पास इतना फेयर कोई था नहीं तो मैंने वाइट फाउंडेशन ही ऐड कर दिया उसके अंदर। और आप देख सकते हैं जो मैं जिस टेक्निक से अप्लाई कर रहा हूँ, आप इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, आप इसको एकदम क्लियरली देखिएगा, क्योंकि ये टेक्निक सबसे बेस्ट टेक्निक है, one of the best technique है जो मेरी अपनी खुद की टेक्निक है। और इससे अगर आप Makeup करेंगे ना तो आपका Makeup कभी भी केकी पैची नहीं होगा, कभी भी ट्रांसफ़र नहीं होगा। इससे क्या होता है, बिल्कुल पतली लेयर जाती है फेस के ऊपर। आप देख सकते हैं जो साइड में, अ, मेरे हाथ पे पैलेट भी है, फाउंडेशन पैलेट, उसमें मैंने अच्छे से स्प्रेड कर लिया अपना फाउंडेशन। एंड आफ्टर that मैंने अपने फाउंडेशन को फेस पर अप्लाई करा है ब्लेंडर की हेल्प से।
सो ब्लेंडर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, I think मैं प्रॉश का ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ, राइट। प्रॉश का ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ब्लेंडिंग है और मैंने पूरा अपना हंड्रेड परसेंट कोशिश करी है, एफर्ट्स करे है कि आपको एक फुल tutorial दे सक दे सकूँ, सो that कि आप बहुत अच्छा सीखे, आपके Makeup गेम और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, राइट। आपको बदले में क्या करना है, आपके मेरे आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट में बताना है कि ये tutorial आपके लिए कितना हेल्पफुल है, ताकि मैं और मोटिवेट हूँ और मैं आपके लिए आगे और भी ऐसे ट्यूटोरियल्स लेकर आता रहूँ, राइट। सो, आप जो भी फाउंडेशन यूज़ करेंगे डजेंट मैटर, आप एनास्तासिया यूज़ कर रहे हैं, नार्स यूज़ कर रहे हैं, हुडा, फॉरएवर 52, PAC, Recode, Charmacy, any foundation आप यूज़ कर रहे हैं, आपको इसी टेक्निक से यूज़ करना है। फेस के बाद आपको नेक को नहीं भूलना है, नेक पर भी अप्लाई करना है। इसके बाद मैंने मार्क सोकोप का कंसीलर हाईलाइट करा है, आप देख सकते हैं। कोई भी फेयर शेड का कंसीलर आप यूज़ कर सकते हैं, two to three shade fair. आप देख सकते हैं मैंने कितनी कम क्वांटिटी अप्लाई करी है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यही पॉइंट्स हैं आपके। कोई भी एनी फेस शेप होगी आपने ऐसे कंसीलर हाईलाइट करनी है स्टूडेंट्स, राइट। ऐसे आपने हाईलाइट करनी है। उसके बाद आप इसको अपने ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर सकते हैं। पेशेंटली आपको ब्लेंड करना है, बहुत एक पेशेंस का काम होता है ब्लेंडिंग, और बहुत केयरफुली करना है, बहुत आराम से सॉफ्टली करना है, और जितनी अच्छी आपकी ब्लेंडिंग होगी उतना अच्छा आपका बेस आएगा, राइट। और बहुत सॉफ्टली आपने एक बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ ब्लेंड नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा प्रेशर से करेंगे तो नीचे का प्रोडक्ट ट्रांसफ़र हो सकता है और फिर आपका बेस ख़राब भी हो सकता है। तो मेक श्योर कि आप बहुत सॉफ्टली सॉफ्टली डैप कीजिए, जैसा आप अभी मेरे को वीडियो में देख पा रहे हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा कंसीलर हाईलाइट कितना परफेक्टली और कितना हाईलाइट हो गया फेस अच्छे से। अब इसके बाद मैंने जो यूज़ करा है, अब हम नेक्स्ट स्टेप पर आएंगे लिक्विड ब्लशर पर। अच्छे से आपने इसे सीमलेसली ब्लेंड करना है, कहीं पर भी आपका पैच नहीं दिखना चाहिए, अनइवननेस नहीं दिखनी चाहिए, और आपने इसे अच्छे से ब्लेंड करना है, राइट। और अब हम आ गए नेक्स्ट स्टेप पे, लिक्विड ब्लशर। आप कोई भी ब्रांड का लिक्विड ब्लशर यूज़ कर सकते हैं। uh, मैंने जो यूज़ करा है, मैंने नार्स का ऑर्गेजम शेड यूज़ करा है। आप चार्मेसी यूज़ कर सकते हैं, आप फॉरएवर 52 यूज़ कर सकते हैं, आप फैशन कलर यूज़ कर सकते हैं, राइट। अब अब मेन आप कोई भी ब्लशर यूज़ कीजिए, बट आपने ये देखना है फेयर स्किन पे आपने लाइट ब्लशर ही रखना है, डार्क नहीं रखना। और ये पॉइंट्स हैं आपके ब्लशर के, और आपने कोई भी फ्लैट ब्रश की हेल्प से आप अप्लाई कर सकते हैं। और I think मैं जो ब्रश अभी यूज़ कर रहा हूँ, मैं I think real technique का ब्रश है, because uh, मेरे को इसलिए कन्फ्यूजन हो रही है चीज़ों को याद करने में, क्योंकि ये tutorial हमने शूट करा था जब विंटर्स uh, थी, अराउंड जनवरी में मैंने ये शूट करा था, एंड uh, अब जाके फाइनली मैं इसको शूट कर पा रहा हूँ।
वॉइस ओवर कर रहा हूँ इसलिए, राइट। सो इसके बाद मैंने इसे अच्छे से ब्लेंडर से ब्लेंड कर दिया और आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा बेस जा रहा है एंड ब्लशर से कितना अच्छा इफेक्ट आ गया आपके फेस पे ओवरऑल। सो यही हमारी कुछ टेक्निक्स होती हैं जो हमारे Makeup को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर देती हैं और आपकी Makeup की क्वालिटी को टेन टाइम ज़्यादा कर देते हैं, राइट। और अच्छे से आपने इसे ब्लेंड कर लेना है। आप मेक श्योर करिए, आप जब भी Makeup करिएगा ना तो आप मेरी इस वीडियो को ज़रूर अपने साथ चलाइएगा और इसके साथ साथ आप Makeup करिएगा। और अगर आप Makeup आर्टिस्ट हैं तो नो डाउट आपके पास इनते, इनसे मिलते जुलते प्रोडक्ट्स डेफिनेटली होंगे ही होंगे एंड उनको यूज़ करके आपने ये बेस क्रिएट करना है और मेरे को शेयर करना है। मेरी इंस्टा आईडी है Deepak Jain Makeup और आपको मेरे को दिखाना है कि आपने कैसा Makeup करा है, राइट। सो that कि मेरे को भी पता चले कि आप कैसा आप कैसा सीख रहे हैं, राइट। तो मैं और ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा, मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आऊँगा और अच्छे अच्छे लुक लेकर आऊँगा, राइट। मेरा पर्सनल टेस्ट रहता है कि मैं ऐसे Makeup करूँ कि आप जो रियल क्लाइंट्स पे ईजिली कर पाएँ, राइट। थोड़ा सा ब्लशर और अप्लाई करा है क्योंकि मेरे को ब्लशर कम लग रहा था, तो मैंने दोबारा से री अप्लाई करा है ब्लशर को और उसको दोबारा से ब्लेंड कर देंगे। सबसे बेस्ट रहता है कि आप कम से ज़्यादा पे जाइए, कम कम प्रोडक्ट अप्लाई करें, ब्लेंड कीजिए। अगर नीड लगती है तो आप दोबारा वो लगा सकते हैं, बट अगर आप बहुत सारे एक साथ लगा देंगे ब्लशर तो उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, राइट। तो कहते हैं ना लेस इज़ मोर, कम कम से कम लो और उसे अच्छे से अप्लाई करो, ब्लेंड करो, राइट। सो यहाँ पे हमारा बेस हो गया ऑलमोस्ट डन। अब हम कर रहे हैं इसको पाउडर बेकिंग। पाउडर बेकिंग के लिए शी ग्लैम का पिंक पाउडर यूज़ कर रहा हूँ। शी ग्लैम का पिंक पाउडर यूज़ करा है मैंने। आप कोई भी वाइट पाउडर यूज़ कर सकते हैं, आप टी एल टू यूज़ कर सकते हैं क्रायोलान का। और अच्छे से मैंने अंडर आइज़ को अपना बेक कर दिया है पाउडर की हेल्प से। एंड आप देखिएगा इस स्टेप को, राइट। और मेक श्योर अभी आप इसको चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सो that कि ऐसी और भी वीडियोस आप देखते रहें। और भी बहुत सारे ट्यूटोरियल्स ऑलरेडी मेरे पेज पर है एंड बट इतना इन डेप्थ वाला tutorial ये फर्स्ट tutorial होगा, राइट। तो मैंने अपने बिजी शेड्यूल में से, अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाला है स्पेशली इसको एडिट करने के लिए एंड इसको वॉइस ओवर करने के लिए। तो मेक श्योर कि आप मेरे एफर्ट्स को अप्रिशिएट करिएगा कमेंट बॉक्स में। तो आप देख सकते हैं, आई थिंक मेरे को इसमें बताने की नीड नहीं है। बेकिंग आपने अंडर आइज में और अराउंड द लिप्स करनी है। आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है पाउडर बेक करते टाइम कि आपको ड्राइनेस आ रही है फेस पे, कुछ भी हो रहा है, आपने नहीं डरना। आपको इसको अच्छे से बेक करना है। अगर आप बेकिंग अच्छी करेंगे तभी आपका Makeup लॉन्ग स्टे होगा।
सो, यहाँ पर हमारी बेकिंग वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है। बेक मैंने अच्छे से कर दिया है, अंडर आइज कर दी, अराउंड द लिप्स कर दिया। अब मैं फोरहेड सेंटर पे भी ये पिंक पाउडर ही यूज़ कर रहा हूँ। फोरहेड सेंटर पे भी अच्छे से पाउडर अप्लाई कर दिया। जब भी हम ऐसे पाउडर प्रॉपर रखते हैं उसको कहते हैं पाउडर बेकिंग, और जब हम बहुत लाइट लाइट पाउडर अपने फेस पे डैप डैप करते हैं उसको उसको कहते हैं powder setting, right. Powder baking different है। अभी जो मैंने करी है पाउडर बेकिंग करी है। अब जो मैं कर रहा हूँ आप देखिएगा बहुत लाइट लाइट, इसको कहते हैं पाउडर सेटिंग, कि आपने बस हल्का हल्का सेट करा है powder, that's it, right. So यहाँ पर हमारा बेकिंग वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है। बेकिंग पार्ट आपने अपना बहुत अच्छा रखना है बिकॉज सो दैट कि आपका Makeup का स्टे, आपका, आपकी Makeup की लाइफ इंक्रीज हो जाए एंड आपका Makeup बिल्कुल भी ट्रांसफ़र ना हो। अगर आप फिंगर टच कर रहे हैं, फ़ोन टच कर रहे हैं तो आपका Makeup ख़राब नहीं होगा, राइट। आई होप कि ये वाला जो tutorial है ना, ये आपकी Makeup की गेम को ओवरऑल चेंज कर देगा बिल्कुल, राइट। अब तक जो आप Makeup करते थे ना, और आप अब जो आप Makeup करेंगे वो आपका टोटली ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। और डेफिनेटली आप मेरे को टैग करिएगा, मैं आपका देखना चाहता हूँ कि आप कैसे मेकअप्स करते हैं, राइट। ये तो मैंने क्रिश्चियन लुक करा है और आप कोई भी लुक कर सकते हैं, बेस तो आपका सब में ही सेम होता है, राइट। इसके बाद मैंने कॉम्पैक्ट अप्लाई करा है नेक वाले पार्ट पे। कॉम्पैक्ट जो मैंने यूज़ करा है बहुत ही अफोर्डेबल कॉम्पैक्ट यूज़ करा है, जो मेरा भी रिसेंटली फेवरेट है, it's from Mars, right. Make sure करिएगा कि आपका face and neck always same लगनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि फेस बहुत फेयर जा रहा है और नेक आपकी डार्क लग रही है। आपको दोनों को अच्छे से इवन अप, इवन करना है। इवन करने के बाद <clears throat> कॉम्पैक्ट के बाद अ, देखते हैं मैंने कौन सा नेक्स्ट स्टेप करा है, मेरे को याद नहीं आ रहा। आई थिंक मैंने आईब्रोज पर ही करा होगा या आईलिड्स पे कंसीलर अप्लाई करा है, राइट। तो आप सब जानते होंगे स्टूडेंट्स, Deepak Jain Makeup मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, आप इस पे भी जाके मेरे को फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे हमारी क्लासेस के अपडेट्स आते हैं, न्यू न्यू ट्यूटोरियल्स आते हैं, टिप्स वाली, हैक्स वाली वीडियोस मैं वहाँ पर अपलोड करता हूँ, राइट। प्लस अगर आप इंटरेस्टेड हैं हमारे ऑफलाइन ऑनलाइन Makeup कोर्स में तो आप इस गिवन नंबर पे कॉल कर सकते हैं जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, 8700650967 पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, कोर्स की डिटेल आप ले सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं ऑफलाइन मेरी academy में आके मेरे साथ सीखना, practice करना मेरी अंडर गाइडेंस में, और आप अपनी academy, हमारी academy ज्वाइन कर सकते हैं कोर्स के लिए। एंड आपको प्रोफेशनल कोर्स मिलते हैं 1 MONTH का एंड 7 DAYS का, राइट। अब हम आ गए नेक्स्ट पार्ट पे कॉन्टोरिंग की। कॉन्टोरिंग के लिए जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ फेंटी ब्यूटी की कॉन्टोर पैलेट। एंड आप देख सकते हैं मैं इन्हीं पार्ट्स पे कॉन्टोर करना प्रेफर करता हूँ। कोई भी फ्लफी एंगुलर ब्रश आपने यूज़ करना है अपने कॉन्टोरिंग के लिए, एंड इसी स्टेप से आपका फेस अच्छा स्ट्रक्चर्ड लगेगा, एक डिफाइन लगेगा, एक थ्री डी लुक आ जाएगा, राइट। एंड आपका बट ऑब्वियस कहते हैं कि आपका कॉन्टोरिंग के बाद फेस स्लिम लगता है, तो आपको स्लिम भी लगेगा फेस।
राइट। कॉन्टोर कर दिया है मैंने जॉ लाइन पे, अराउंड द चिन, चीक्स पे कर दिया है कॉन्टोर, चिन वाले पार्ट पे कर दिया, फोरहेड पे कर दिया, नोज़ पे कर दिया, राइट। एंड सॉफ्टली आपने करना है, बहुत ज़्यादा हार्श प्रेशर के साथ आपने कॉन्टोरिंग नहीं करनी है। एंड कॉन्टोरिंग का मतलब कभी भी ये नहीं होता कि आपने ब्लैक या डार्क ब्राउन लाइंस क्रिएट कर दी हैं, बस एक सॉफ्ट इफेक्ट आना चाहिए आपके कॉन्टोरिंग का, दैट्स इट, राइट। सो अब हम आ गए नेक्स्ट पार्ट पे, विच इज़ ब्लशर। कोई भी फ्लफी ब्रश से आप अपना ब्लशर अप्लाई कर सकते हैं। और ब्लशर के लिए मैंने जो यूज़ करा है, मैंने फॉरएवर 52 एंड मार्स का ब्लशर यूज़ करा है, थोड़ा पीच टोन में, एंड थोड़ा सा ब्लशर मैंने ज़्यादा रखा है आई थिंक इस लुक के अंदर, राइट, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें हम सटल रखेंगे, आईज़ भी हमारी सटल रहेंगी, लिप कलर भी सटल रखेंगे, ब्लशर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा रखा है, राइट। आप देख सकते हैं मेरी टेक्निक कि मैं कम से ज़्यादा पे जा रहा हूँ। मैंने एक साथ बहुत ज़्यादा चीक्स को रेड नहीं कर दिया एक साथ कि बहुत ज़्यादा कलर लिया और लगा दिया, नहीं, मैं थोड़ा थोड़ा करके डिपॉजिट कर रहा हूँ। आप देखिएगा कितनी बार मैंने कलर लिया और अप्लाई करा है, राइट। तो ये होती है राइट टेक्निक, राइट। एंड अब हम आ गए आई बेस पर। आई बेस यूज़ करा है मैंने रेवोल्यूशन का, और शेड है इसका लाइट, और इसको ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर देंगे, राइट। ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। एंड उसके बाद आई थिंक मैंने इसको कॉम्पैक्ट से या लूज पाउडर से या किसी एक चीज़ से सेट करा है। आप कंसीलर भी यूज़ कर सकते हैं आई बेस की जगह पर। कॉम्पैक्ट, हाँ मैंने अब इसे कॉम्पैक्ट से भी सेट कर दिया अच्छे से। बहुत स्लाइटली वेट रहता है तो क्रीसेस के चांसेस हो जाते हैं, प्लस पैच भी बन जाता है जब हम ब्लेंडिंग करते हैं, तो उसके लिए वो पैच नहीं बने, आप ऐसे कर सकते हैं। आप पहले कंसीलर अप्लाई कर दीजिए और फिर उसको कॉम्पैक्ट या लूज पाउडर से सेट कर दीजिए, राइट। अगर आपको इस लुक के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं डेफिनेटली, राइट। और आपको उसको प्रैक्टिस करना है और अब मेरे को टैग करना है जब भी आप प्रैक्टिस करेंगे, एंड मेरे को दिखाना है कि आपने कैसी प्रैक्टिस करी है, राइट। कि मैंने इतने एफर्ट्स करे हैं कि आप इतने एफर्ट्स करते हैं नहीं करते, सो that कि मेरे को भी पता चले, राइट। और जितने ज़्यादा लोग मेरे को लोग मेरे को टैग करेंगे और उतना ज़्यादा मैं मोटिवेट होऊंगा, मैं उतनी जल्दी ही नेक्स्ट tutorial लेकर आऊँगा अपना, right. One of the favourite product है मेरा आईज़ के लिए, आईब्रोज़ के लिए, ब्राउन शेडो है from MAC, right. Shade I think अभी इससे पहले तो स्टार्टिंग में वीडियो में आया था थोड़ी देर पहले जब मैंने स्टार्ट करा था ये step, right. And Embark I think इसका शेड है मैक की आई शेडो का, और इससे मैंने बहुत, अभी आप देख सकते हैं इनका बिफोर आईब्रोज़ का एंड अब आप इनका आईब्रोज़ का आफ्टर देखिएगा कि कितना डिफरेंस आ जाता है अगर आपने राइट टेक्निक के साथ आईब्रोज़ करी है। आपने आईब्रोज स्टार्टिंग से लाइट रखनी है और बैक साइड से आपने रखनी है डार्क, राइट।
परफेक्ट। सो यहाँ पर हमारी आईब्रोज हो गए हैं कंप्लीट एंड आप देख सकते हैं कितना अच्छा इफेक्ट आया आईब्रोज का। और मैंने ये वाली पैलेट यूज़ करी है which is from Anastasia modern, modern करके कुछ नाम है इसका। एंड इससे मैंने सबसे पहले अपने आउटर्स क्रिएट करे हैं ट्रांजिशन फॉर्म में और बहुत सिंपल एंड सटल लुक रखा है। जब भी क्रिस्टन लुक की अगर हम बात करते हैं तो वो आई Makeup बहुत सटल होता है एंड आपके क्लाइंट के टेस्ट के अकॉर्डिंग है कि आपका क्लाइंट क्या माँगता है, राइट। uh, मैंने थोड़ा सटल रखा है अपना eye makeup, eye makeup subtle रखा है, ट्रांजिशन कलर अप्लाई करा है। आप देख सकते हैं टेक्निक्स बहुत मैटर करती हैं, किस टेक्निक से मैं अप्लाई कर रहा हूँ, क्या अप्लाई कर रहा हूँ। कोई भी फ्लफी ब्रश के साथ आप ऐसे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को, राइट। इस टेक्निक के साथ आपने अपना लाइट कलर अप्लाई करना है, ब्लेंड करना है। ट्रांजिशन एंड आउटर मैंने अपने क्रिएट कर लिया है, राइट। आप देख सकते हैं कितना प्यारा डिफरेंस आ गया है। अब इसके बाद मैंने छोटा ब्रश लिया है, छोटा स्मॉल फ्लफी ब्रश, उससे थोड़ा सा डार्क शेड ले लिया। ब्राउन फैमिली में ही मैंने अपने कलर्स को रखा है, कुछ अलग कलर नहीं लिए। ब्राउन फैमिली के अंदर ही मेरे कलर्स हैं एंड कलर के बाद इसको भी मैंने अच्छे से ब्लेंड कर दिया आउटर एंड क्रीज लाइन पे, राइट। I hope आप इस tutorial को एंजॉय कर रहे होंगे, राइट। और प्लस आप इसके नोट्स भी बनाइएगा क्योंकि बहुत डिटेल में मैंने आपको tutorial एक्सप्लेन करा है, राइट। tutorial detail में जब भी हम एक्सप्लेन करते हैं ना तो थोड़ा सा लॉन्ग हो जाता है एंड इतनी लंबी वीडियो में वॉइस ओवर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कई बार, बट कोई नहीं। और मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मैं आपको बहुत बेस्ट से बेस्ट Content आपको दे सकूँ सो that कि आपकी लर्निंग बहुत अच्छी हो, राइट। और आप सो आप देख सकते हैं कि अगर आपको इसके अंदर इतनी फ्री में इतनी सारी नॉलेज मिल रही है तो आप सोचिए कि हमारी जब पेड क्लास आप ज्वाइन करेंगे तो आपको कितनी सारी नॉलेज मिलती होगी, राइट। हमारी ऑफलाइन क्लासेस भी होती हैं, हमारी ऑनलाइन क्लासेस भी होती हैं। आप हमारी अपकमिंग जो भी ऑनलाइन क्लास है या अपकमिंग ऑफलाइन क्लास है, आप एक बार इस नंबर पे व्हाट्सएप करके जो आ रहा है स्क्रीन पे, राइट, स्क्रीन पे जो आ रहा है राइट साइड पे कॉर्नर पे 8700650967, आप इस पे एक बार कॉल करके या व्हाट्सएप करके आप हमारे कोर्सेज की डिटेल ले सकते हैं। हमारी जो academy है Delhi Shalimar Bagh में है, राइट। Delhi Shalimar Bagh में हमारी academy है। एंड जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, Makeup आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, प्रोफेशनल मेकअप कोर्स करना चाहते हैं, मेकअप कोर्स, हेयर कोर्स, तो आप हमारी academy ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ज्वाइन भी नहीं करना है तो आप बस ओनली डिटेल ले सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आपको क्या-क्या सिखाया जाएगा, क्या आपको जो है कि आपके क्या रिक्वायरमेंट्स रहेंगी कोर्स के लिए, कि आपको क्या-क्या लेकर आना है, राइट। प्लस मैं आपको बताऊं कि आपको इस कोर्स के अंदर कुछ भी लेकर नहीं आना होता है, आपको सब कुछ academy की साइड से प्रोवाइडेड होता है, राइट। आपको A to Z practice material आपको academy से मिलेगा।
सो, हमने आउटर अच्छे से डिफाइन कर लिया है। आउटर मैंने क्रीज लाइन भी अपनी कंप्लीट कर ली है, क्रीज भी हो गई, आउटर भी हो गया हमारा कंप्लीट डार्क कलर से। एंड एक बार और फिनिशिंग करने के लिए मैंने ट्रांजिशन कलर री अप्लाई कर दिया है। ट्रांजिशन कलर मैंने री अप्लाई करा है। एंड उसके बाद अब जो मैं करने वाला हूँ, अब मैंने शिमर अप्लाई करी थी, शिमर मेरे को थोड़ी सी कम लग रही थी एंड अब मैंने कोई दूसरी शिमर आई थिंक ली होगी। एंड पिंक फैमिली में ही मैंने शिमर ली है, पिंक फैमिली में ही मैंने पिंक या सिल्वर में आई थिंक कोई शिमर ली है। इवन मेरे को ये भी नहीं याद कि मैंने ग्लिटर दी थी या नहीं दी थी, might be I think shimmer मैंने दी है ओनली। शिमर मेरी बहुत अच्छी पिगमेंटेड थी उस पैलेट में ही, तो मैंने उसी पैलेट से शिमर अपनी अप्लाई करी है, राइट। आई थिंक अभी मैं टू वे जेल अप्लाई कर रहा हूँ। टू वे जेल अप्लाई करके मैंने अपनी शिमर शिमर शेडो अप्लाई करी है और उसे बहुत पिगमेंट का आपका पिगमेंटेड पिगमेंटेशन बहुत अच्छी आती है आपकी शिमर शेडो की जब भी आप टू वे जेल लगा के अप्लाई करेंगे, राइट। सो यहाँ पर हमारा आईज़ का आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आ रहा है। एंड शिमर शेडो मैंने अपनी अप्लाई कर दी है। शिमर हमारी कंप्लीट एंड आई थिंक मैंने ग्लिटर नहीं दी है, मैंने इस लुक को अपना सटल ही रखा है, आईज़ को बहुत सॉफ्ट रखा है। एंड कोई डिफरेंट कलर की मैंने आई थिंक डार्क कलर की आउटर की साइड पे शिमर अप्लाई करी है। आउटर शेडो, आउटर वाली आईज़ के आउटर पार्ट पे मैंने शिमर शेडो अप्लाई करी है डार्क शेड में। सो, यहाँ पर हमारा आई मेकअप हो गया है ऑलमोस्ट कंप्लीट। एंड अब हम आएंगे लाइनर पे। लाइनर वाले पार्ट पे लाइनर मैंने कुछ डिफरेंट दिया है, मेक श्योर करिएगा कि आप लाइनर पार्ट अच्छे से देखिएगा। काजल पेंसिल की हेल्प से मैंने स्मर्ज करा है। एक स्मोकी लाइनर क्रिएट करने की कोशिश करी है, smoky smudge liner, smudge wing liner, right. अब मैंने विंग क्रिएट करा है एक एंगुलर ब्रश से। आप कोई भी आईब्रो ब्रश ले सकते हैं, उस उससे अपना इसका आउटर क्रिएट कर सकते हैं। और जब भी आप काजल अप्लाई करेंगे तो मेक श्योर करिएगा कि आप उसे इंस्टेंटली ब्लेंड कर दीजिएगा, अदरवाइज़ आप इंस्टेंट ब्लेंड नहीं करेंगे तो वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगा, फिर वो स्मच नहीं होगा। आप देख सकते हैं। एंड इसी टेक्निक से आपने अपना लाइनर अप्लाई करना है स्मजिंग इफेक्ट के साथ। और कोई भी एंगुलर ब्रश ले सकते हैं। मैंने जो एंगुलर ब्रश लिया है आई थिंक ये मार्स का एंगुलर ब्रश है। एंड आप कोई भी एनी आप जिससे आईब्रोज करते हैं वो वाला ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं।
फिर से काजल पेंसिल यूज़ करिए फॉरएवर 52 की एंड सेम आउटर पे विंग क्रिएट करा है, सॉफ्ट विंग क्रिएट करा है मैंने इसी एंगुलर ब्रश की हेल्प से। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ट्रेंडी है स्मज लाइनर वाला लुक, राइट। स्मज लाइनर का लुक बहुत प्यारा आता है, आप इसे डेफिनेटली एक बार ट्राई करिएगा, राइट। तो अगर आपको इस लुक के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। एंड जो भी स्टूडेंट हमारे ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस के लिए इंटरेस्टेड है, ज्वाइन करना चाहते हैं, और जो मैं उनको बताना चाहूँगा कि हमारी जो academy है Delhi Shalimar Bagh में है एंड आप इस नंबर पे मिस कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और कोर्सेज़ की डिटेल ले सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस की हमारी अपडेट ले सकते हैं, राइट। परफेक्ट। सो यहाँ पर हमारा आई मेकअप हो गया है डन एंड अब हम आएंगे अपने नेक्स्ट पार्ट पे आई मेकअप के, which is lashes. Generally मैं लैशेज़ हैवी प्रेफर करता हूँ, बट इस लुक में मैंने थोड़ी सी लाइट लैश रखी है, फ्लैट लैश रखी है। लैशेज़ जो मैं यूज़ करने वाला हूँ, I am using the lash from P A C. P A C की लैश यूज़ कर रहे हैं, एक lightest period. Perfect. So gel product use कर रहा हूँ, I think मैं जेल नहीं, सॉरी, आईब्रोज जिससे मैंने कंप्लीट करी थी वही शेडो एम्बार्क यूज़ करी है मैक की, और उससे मैंने अपने लाइनर को सेट कर दिया एंड उसके बाद मैंने लैशेज़ लगा दी। लैशेज़ जो है पी ए सी की है, आप कोई भी ब्रांड की इतनी लाइट लैश यूज़ कर सकते हैं क्योंकि मेरे को अपने लुक को बहुत सॉफ्ट रखना था, सॉफ्ट एंड सटल रखना था, इसलिए मैंने लाइट लैश यूज़ करी है। अगर आप हैवी लैश यूज़ करना चाहते हैं, मिंक लैश यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, mink lashes, right. Perfect. So अब हम आ गए लिप्स पे। लिप्स के लिए मैंने एक ब्लशर शेड यूज़ करा है और उसी कलर को मैंने अपने लिप्स के सेंटर में भी फिल करने वाला हूँ। सॉरी, परफेक्ट। आउटलाइन हमने कर ली। सबसे पहले आउटलाइन आपने अच्छी करनी है and lip shape and eyebrow shape दो ऐसी चीज़ें हैं जो आपको विद practice के साथ आती है। आप इनकी जितनी ज़्यादा practice करेंगे, राइट, उतना ज़्यादा आपकी शेप परफेक्ट आएंगी। अगर आप सोचें कि आप एक ही दिन में लिप शेप आईब्रोज परफेक्ट बना लेंगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, राइट। जो हमारी academy में स्टूडेंट्स आते हैं ना, वो हमेशा कहते हैं कि सर आपकी आईब्रोज बहुत परफेक्ट है, लिप शेप बहुत परफेक्ट है, राइट। तो अगर आप भी इसकी रेगुलर practice करेंगे तो आपके भी परफेक्ट बनेंगे, राइट। पहले जब मैंने स्टार्ट करा था मेरे भी आईब्रोज लिप शेप बिल्कुल परफेक्ट नहीं बनते थे, बट मैं इतनी ज़्यादा practice करता था इनकी कि वो परफेक्ट अब बनना स्टार्ट हो चुके हैं, राइट।
और सेम कलर मैंने लिप्स में फिल कर दिया है। एंड स्टूडेंट्स ऑनेस्टली मेरे को याद नहीं है कि मैंने कौन सा लिप कलर फिल करा है। इसके ऊपर आपने ये बेस क्रिएट करा है एज अ क्रीमी बेस, और इसको आप ऐसे नहीं छोड़ेंगे। इसके ऊपर जो मैंने एक चीज़ करी है, मैंने लिक्विड लिपस्टिक दी थी एंड अब मुझे याद नहीं है मैंने कौन सा शेड मिक्स करके यूज़ करा है। आप कोई भी लव अर्थ की लिप कलर यूज़ कर सकते हैं न्यूड कलर में, राइट। एंड देख सकते हैं मैंने मिक्स कर लिए कलर एंड उसको अप्लाई कर दिया है। लिक्विड लिपस्टिक आपको ज़रूर देनी है, जब भी आप ऐसा क्रीम बेस करते हैं ना तो आपने लिक्विड लिपस्टिक ज़रूर देनी है, राइट। सो यहाँ पर हमारा tutorial हो गया almost complete and I hope आपने आज काफ़ी कुछ सीखा होगा, राइट। कुछ एक दो स्टेप हमारे रह गए हैं, राइट, और वीडियो भी ऑलमोस्ट हमारी ओवर होने वाली है विद इन वन मिनट और टू मिनट, राइट। सो मैं आप सबको एक बार फिर से बताना चाहूँगा, हमारी जो academy है Delhi Shalimar Bagh में है और हमारी academy में वन MONTH और 7 DAYS के ऑफलाइन कोर्सेज होते हैं। आप कोर्सेज़ की डिटेल ले सकते हैं, अपकमिंग जो भी बैच है आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। पीजी फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल होती है हमारी academy के नियर बाय, राइट। सो यहाँ पर हमारा लुक हो गया है कंप्लीट। सेम शेडो मैंने दे दी है एंड लिप्स में मैंने सेंटर पे ऑरेंज कलर अप्लाई करा है फॉरएवर 52 की पैलेट से। सेंटर में एक उम्ब्रे इफेक्ट क्रिएट करा है एंड मस्कारा हो गया हमारा, अंडर आइज हो गई डन, राइट। आई होप आपने आज का tutorial एंजॉय करा होगा और काफ़ी कुछ सीखा होगा, लर्निंग हुई होगी आपके लिए। और इसको आपने डेफिनेटली एक बार ट्राई करना है, ट्राई कीजिएगा। अब मैंने इसके बाद लिक्विड लाइनर यूज़ करा है स्केच पेन फॉर्म में अपनी मस्कारा के लिए, लोअर लैश के लिए। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत अच्छा है कि ये बहुत अच्छी इंटेंस आपकी लोअर लैश लगेंगी, बट आपको करना बहुत केयरफुली होगा क्योंकि अगर आपका हल्का सा भी हाथ हिल गया तो आपका Makeup ख़राब हो सकता है, राइट। आप आ गए मस्कारा पे। मस्कारा जो यूज़ करा है मेबलिन का स्काईलाइन और अपने Makeup को अच्छे से सेट कर दिया है सेटिंग स्प्रे सिरोज़ की रोज़ ग्लास मिस्ट की हेल्प से अच्छे से सेट कर दिया कम्प्लीटली। जितना भी पाउडर था वो सब मेल्ट हो जाएगा। और इसके बाद मुझे ये याद नहीं है मैंने ये कौन सा स्प्रे यूज़ करा है। मैंने काफ़ी कोशिश करी कि मैं याद करूँ बट मेरे को बिल्कुल याद नहीं आया। हाइलाइटर अप्लाई कर दिया। हाइलाइटर जो यूज़ करा है मैंने बॉबी ब्राउन का यूज़ करा है, pink glow, pink glow highlighter use करा है which is from Bobbi Brown, right. So आप मेरे को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आपके जो भी Makeup आर्टिस्ट वाले फ्रेंड्स हैं उनके साथ आप शेयर कीजिएगा सो that कि उनको भी बेनिफिट होए, वो भी इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखें। और कोशिश की है मैंने इन डेप्थ डिटेल में आपको एक एक स्टेप बता सकूं और मैंने कट्स में इसको वॉइस ओवर नहीं करा है, राइट। अगर कुछ भी एक भी वर्ड्स ऊपर नीचे हो गया हो तो उसके लिए मैं सॉरी बोलना चाहूँगा, राइट। सो आप इस tutorial को डेफिनेटली प्रैक्टिस कीजिएगा और कोई भी अगर आपका डाउट है इस tutorial के रिगार्डिंग तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू लुक के साथ। एंड आप बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है, इसको शेयर करना है एंड इस लुक की आपको प्रैक्टिस करना है। Thank you so much, God bless you all.